नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर, जिस पे आज हम कवर करने वाले हैं पंद्रह और सोलह तारीख के सभी तरह के current affairs को, जो कि आपके आने वाले सभी तरह के एग्जाम्स के लिए काफ़ी यूज़फुल रहने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, जिसकी पहली खबर है which country has recently introduced the illegal migration bill किस देश ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया है? दोस्तों, अगर माइग्रेशन की हम बात करें तो माइग्रेशन क्या होता है? जब किसी एक देश के लोग एक जगह से दूसरी जगह पे मूवमेंट करते हैं, अब फैक्टर्स कुछ भी हो सकते हैं, चाहे गुड डेवलप मतलब अगर को वो कंट्री डेवलप नहीं है और दूसरी कंट्री में वो ज़्यादा डेवलपमेंट देख रहे हैं, इस रीज़न से मूव करें, या अच्छी पढ़ाई उनको नहीं मिल पा रही है, दूसरी कंट्री में अच्छी पढ़ाई मिल रही है, ये रीज़न हो, या फिर बेटर हेल्थ फैसिलिटीज़ के लिए अगर वो लोग मूवमेंट करें तो उसी को हम माइग्रेशन कहते हैं। लेकिन कभी-कभी ये माइग्रेशन इलीगल भी हो सकता है, मतलब लोग बता के नहीं आ रहे हैं, ऐसी बॉर्डर्स अगर कोई कंट्री शेयर कर रही है तो वहाँ से आ जा रहे हैं, बिना बताए आ जा रहे हैं, तो उसी को ही इलीगल माइग्रेशन बोला जाता है। और इसी के खिलाफ जो ब्रिटेन है उसी ने ही कुछ टाइम पहले एक बिल पास करा है, जिसमें वो काफ़ी स्ट्रिक्ट रूल्स बनाएगी कि किस हिसाब से माइग्रेशन होना चाहिए, सिटीज़नशिप जो है वहाँ के लोगों की उस पर काम करेगी। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर इलीगल माइग्रेशन बिल लाया गया है। और ये कहाँ लाया गया है? ये लाया गया है ब्रिटेन में। हमारी अगली खबर है, which metro becomes first metro in India to accept digital currency for parking. हाल ही में पार्किंग के लिए डिजिटल करेंसी स्वीकार करने वाली भारत की पहली मेट्रो कौन सी बनी? तो दोस्तों, चेन्नई की जो कोची मेट्रो है वो इंडिया की पहली मेट्रो बन चुकी है जो कि एक्सेप्ट करेगी digital currency for parking. Parking करने के लिए डिजिटल करेंसी अब जो मेट्रो है वो भी एक्सेप्ट कर लेगी। वैसे डिजिटल इंडिया काफ़ी ट्रेंड में है और अब तो पार्किंग के लिए भी डिजिटल करेंसी जो है वो एक्सेप्टेबल हो गई है। तो ध्यान रखिएगा थोड़ी कि ये यहाँ पे कोची मेट्रो की बात की जा रही है। हमारी अगली खबर है, in which state rare species of moth Mimeusemia ceylonica sighted recently. हाल ही में दुर्लभ पतंगे की प्रजाति मायू माइम्यूसेमिया सिलिनिका की किस राज्य में देखा गया है? तो दोस्तों, ये जो मॉथ है, जो दुर्लभ पतंगे की प्रजाति है, ये देखा गया है केरला में। थोड़ा याद रखिएगा कि ये कौन सी स्पीसीज़ है, मॉथ की है, ऐसे पूछा जा सकता है। हमारी अगली खबर है, recently PM of which country is coming to an official visit to India. हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री भारत आधिकारिक यात्रा पर आ रहे हैं? तो दोस्तों, जो जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं वो आ रहे हैं एक ऑफिशियल विजिट में इंडिया के। दोस्तों, कुछ टाइम पहले ही एक और कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो ऑफिशियल विजिट में आए थे इंडिया में, अभी कुछ दिन पहले की ही बात है। तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि वो कौन सी कंट्री थी जिसके पीएम अभी हाल ही में इंडिया आए थे।
हमारी अगली खबर है दोस्तों, जो सुरेखा यादव जी हैं वो बन चुकी हैं एशिया की पहली वुमेन रेलवे लोको पायलट, जो कि ऑपरेट करने वाली हैं हमारी वंदे भारत एक्सप्रेस। जो वंदे भारत एक्सप्रेस है, काफ़ी प्रोमिनेंट ट्रेन है इंडिया की, तो उसको ऑपरेट करने वाली सुरेखा यादव जी जो हैं वो बन चुकी हैं पूरे एशिया की पहली women railway loco pilot. Women से एसोसिएटेड है, एशिया भी है और कोई चीज़ फर्स्ट टाइम हो रही है तो इम्पोर्टेंट हो जाता है। थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा नाम कि नाम क्या है उनका, सुरेखा यादव। दोस्तों, हमारी अगली खबर है इंडिया का पहला जो इलेक्ट्रिक पिलग्रिमेज कॉरिडोर है वो बनाया जा रहा है उत्तराखंड में, और जो चार्जिंग पॉइंट है इसकी भी फैसिलिटीज़ ऑफ कोर्स दी जाएंगी। उत्तराखंड में बनेगा पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर, ईवी के लिए होंगी चार्जिंग पॉइंट की सुविधा। तो ध्यान में रखिएगा, इंडिया का पहला है और इलेक्ट्रिक पिलग्रिमेज कॉरिडोर है। वैसे ही हमको पता है कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उसको प्रमोट करने के लिए जो हमारी गवर्नमेंट है वो कितना एफर्ट्स कर रही है, जैसे फेम स्कीम भी लाते हैं और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स काफ़ी ट्रेंड में है आजकल, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंडिया का पहला है पिलग्रिमेज कॉरिडोर है, तो ध्यान में रखिएगा कि कहाँ पे बनाया जा रहा है, उत्तराखंड में बनाया जा रहा है। इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ध्यान में रखिएगा। दोस्तों, हमारी अगली खबर है, जो हमारी नेबरिंग कंट्री है बांग्लादेश, उसके साथ इंडिया ने एक पहली क्रॉस बॉर्डर ऑयल पाइपलाइन जो है उसको इनॉग्रेट करा है हमारे पीएम मोदी और शेख हसीना, जो कि बांग्लादेश की पीएम है। इन्होंने वर्चुअली इनॉग्रेट करा है इंडिया और बांग्लादेश की क्रॉस बॉर्डर ऑयल पाइपलाइन, जो कि पहली ऑयल पाइपलाइन है। इस पाइपलाइन से क्या होगा, जो डीजल है वो इंडिया एक्सपोर्ट करेगा बांग्लादेश को। ये टोटल पूरी एक 125 किलोमीटर पाइपलाइन है, जिसका सिर्फ 5 किलोमीटर जो है एरिया है वो इंडिया में आता है, बाकी पूरा 120 किलोमीटर बांग्लादेश में ही है। तो ऐसे ये जो प्रोजेक्ट है ये हो तो लॉन्च किया था 2020, 2020 में लॉन्च हो गया था, पर थोड़ा फिर ये डिले होता गया, फिर बीच में कोविड भी आ गया, उस वजह से नहीं हो पाया। अब जाके जो ये प्रोजेक्ट है और ये जो पाइपलाइन है वो कंप्लीट हो पाई है और वर्चुअली इसको इनागुरेट कर दिया गया है। तो ध्यान में रखिएगा, जो पाइपलाइन हाल ही में इंडिया ने इनागुरेट करी है वो किसके साथ करी है, बांग्लादेश के साथ की है। इससे जो डीजल है उसको एक्सपोर्ट किया जाएगा बांग्लादेश को। चलिए, बांग्लादेश अगर न्यूज़ में आ ही गया है तो आप मुझे बताइए कि जो बांग्लादेश है उसकी कैपिटल क्या है। और एक अगर फैक्ट की बात आपको मैं बताऊं तो जो इंडिया है, इंडिया का जो लैंड बॉर्डर है, बांग्लादेश ही वो कंट्री है जिसके साथ इंडिया अपना सबसे ज़्यादा लैंड बॉर्डर जो है वो शेयर करता है। बांग्लादेश के बाद आता है चाइना। तो थोड़ा मतलब gk की बात है, ध्यान में रखिएगा कि जो इंडिया का लार्जेस्ट लैंड बॉर्डर है, इंडिया किसके साथ शेयर करता है, वो करता है बांग्लादेश के साथ, और दूसरे नंबर पे आता है चाइना। दोस्तों, अगर हम बात करें 16 मार्च के current affairs की, तो उसमें हमारी पहली खबर है कि हाल ही में जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है उसने अपनी लिटरेसी रेट जो है उसकी रिपोर्ट निकाली और उसमें जो इंडेक्स था उसमें टॉप किसने करा है, उसमें टॉप करा है केरला ने।
वैसे हम जानते हैं कि केरला का लिटरेसी रेट कितना हाई रहता है, काफ़ी अच्छा स्टेट है when it comes to literacy. तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की जो लिटरेसी रेट की रिपोर्ट है उसके अनुसार किसने टॉप किया है? केरला ने टॉप किया है। और सेकंड नंबर पे कौन रहा है? लक्षद्वीप। और फिर थर्ड नंबर पे कौन रहा? मिज़ोरम। साक्षरता दर में केरल सबसे ऊपर, इसके बाद लक्षद्वीप और मिज़ोरम का स्थान, शिक्षा मंत्रालय। तो इसमें आप ये ध्यान रखिए कि टॉपर कौन रहा? टॉपर रहा है केरला। अगर हम बात करें लिटरेसी की, तो एक लिटरेट पर्सन हम किसको कहते हैं? अगर कोई भी एक इंसान जो सात साल से ऊपर है, अगर वो लिख और पढ़ पा रहा है तो उसको हम एक लिटरेट पर्सन कहेंगे। और इसी के बेसिस पे लिटरेसी रिपोर्ट आती है और उसी के हिसाब से जो केरला है उसने इसमें टॉप किया है। हमारी अगली खबर है, जो हमारे ट्रांसपोर्ट के मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी जी, उन्होंने अनवेल करा पहला मिथेनॉल पावर्ड बसेस और ये कहाँ पे करा है? बेंगलुरु ने, बेंगलुरु में। नितिन गडकरी ने बेंगलुरु में पहली मिथेनॉल संचालित बसों का अनावरण किया। अगर हम बात करें मिथेनॉल पावर्ड बसेस तो उसमें क्या होता है, जो फ्यूल हम, जैसे हम डीजल और पेट्रोल यूज़ करते हैं तो उसकी जगह हम क्या करेंगे, थोड़ा फ्यूल, जो फ्यूल है डीजल है, उसमें पंद्रह परसेंट हम मेथनॉल डाल देंगे। पंद्रह परसेंट मेथनॉल रहेगा, बाकी जो क्वांटिटी है वो डीजल ही रहेगी। तो थोड़ा ब्लेंड कर देंगे मेथनॉल से। इससे क्या होता है, मेथनॉल से कार्बन जो इमिशन होता है वो काफ़ी कम होता है। और ये बनाया कैसे जाता है, जो लोग खेती करते हैं, एग्रीकल्चर एग्रीकल्चरल जो रेसिड्यू बच जाता है, जो बाद में चीज़ें बच जाती हैं, उसी से ही इसको बनाया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड भी ये काफ़ी कम रिलीज़ करता है, हाइड्रोजन कैरियर होता है, हाइड्रोजन होता है इसमें, तो काफ़ी इन्वायरमेंटल फ्रेंडली एक ऑयल है। तो उसी का ही जो पहला बसेस जो बनी है, जो कि पूरी मिथेनॉल पावर्ड बसेस होंगी, उसको अनवेल कर दिया है। और ये कहाँ पे किया गया है? बेंगलुरु में है। काफ़ी न्यूज़ में है आजकल जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए जो क्लीन एनर्जी मिशन है उसको ध्यान में रखते हुए ये जो मिथेनॉल पावर्ड बसेस हैं इन्हीं को अनवेल करा गया नितिन गडकरी जी द्वारा। और कहाँ पे करा गया है? ये सब किया गया है बेंगलुरु में। अगर हम बात करें आज की अगली खबर की, तो दोस्तों कल ही जो साइक्लोन फ्रेडी आया, वो आया जो हमारा अफ्रीका कॉन्टिनेंट है उसकी दो कंट्रीज़ में, और काफ़ी भयानक सा ये साइक्लोन है। ये तो पहले आया मोज़ाम्बिक्यू में आया और फिर मोज़ाम्बिक्यू के बाद ये गया मलावी में। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा कि जो फ्रेडी साइक्लोन है उसने किस किस को हिट करा, उसने हिट करा है मोज़ाम्बिक्यू और मलावी जो कंट्री है साउथ अफ्रीका में उनको। हमारी अगली खबर है दोस्तों, जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ होती हैं जो ऊपर की साइड को हैं, जैसे डेनमार्क, नॉर्वे, तो जो डेनमार्क है वो पहली कंट्री बन चुका है जो कि इंपोर्ट करेगा कार्बन डाइऑक्साइड को और उसको बरी कर देगा जो ओशन होता है उसके नीचे। डेनमार्क कार्बन डाइऑक्साइड आयात करने और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला दुनिया का पहला देश बना।
इससे क्या होगा, जो कार्बन डाइऑक्साइड की जो अमाउंट है हमारे इन्वायरमेंट में वो काफ़ी कम हो जाएगी, क्योंकि ये दिन पर दिन बढ़ती जा रही है आजकल। तो उसी को कम करने के लिए जो डेनमार्क है वो कार्बन डाइऑक्साइड को इम्पोर्ट करेगा अलग अलग कंट्रीज से और उसको फिर क्या कर देगा, बरी कर देगा सी के अंडर। दोस्तों, हमारी अगली खबर है कि जो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है एससीओ, जिसका हेडक्वार्टर है बीजिंग में, उसकी जो टूरिज़्म मिनिस्टर्स मीटिंग है वो हम लोग ही होस्ट करने वाले हैं, इंडिया ही होस्ट करने वाला है सत्रह मार्च से लेकर अट्ठारह मार्च तक। और ये जो मीटिंग है, टूरिज़्म वाली मीटिंग जो है, ये होगी काशी वाराणसी में। थोड़ी कल्चर से रिलेटेड चीज़ें हैं, टूरिज़्म कैसे प्रमोट करा जाए, जो एस सी ओ के मेंबर्स हैं, वही सब चीज़ें डिस्कस होंगी। तो थोड़ा ध्यान में रखिएगा कि इंडिया होस्ट कर रहा है और हो कहाँ पर ही है, काशी वाराणसी में। हमारी अगली खबर है कि 15 मार्च को जो वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे है 2023, उसको ऑब्जर्व करा गया। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 2023 कब मनाया गया? 15 मार्च को। तो दोस्तों, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर किसी और टॉपिक्स में आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए। कल की वीडियोस में कमेंट्स आए थे, अच्छा रिस्पॉन्स मिला, थैंक यू सो मच. ऐसे ही रिस्पॉन्स दीजिए वीडियोस का। और अगर आपको किसी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत लग रही है तो उसको भी प्लीज़ ज़रूर बताएं। तो चलिए एंड करते हैं आज की वीडियो को। धन्यवाद।